इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि अप्टिकल एक्टिव कंपाउंड्स कौन से होते हैं अगर सिंपल डेफिनिशन की बात करें तो अप्टिकल एक्टिव कंपाउंड्स आर दोज इस रोटेट दे पीपिल मतलब फ्लिन ओप फोल्डरास डाइट ठीक है वो मॉलिक्यूल दे रखा है या कोई सा कंपाउंड दे रखा है उसमें अप्टिकल एक्टिव कंपाउंड्स का पता करना है तो हम लोग प्लेन ओप सिमेट्री चेक करेंगे अगर मॉलिक्यूल में प्लेन ओप सिमेट्री होती है तो वो अप्टिकल इनक्टिव होगा ठीक है अलमुस्ट समी ऑन मौलिक्वतेंट्रूस प्लेडू सीमेट्रूस केwen mthoday इससे कबांड हो जाते हैं। मजलब किaćby जिसमे कॉन तक प्लेडूस को सा सकती है। न यू आ शली है। तो यह मॉलेख्यूल से कुछ दिखे वांड़ी इनन ने देखतेHHHH कौन से सकती है। ऐसे है तो यह क्लोरीन है अब अब यहां क्लोरीन है तो यहां हाइडुजन होगा और यहां पर 2H होंगे इसको भी ड्रोव कर सकते हैं इसे उपर CL है जीजे भी CL है और यहां पर हाइडुजन होंगे इसको भी ड्रोव कर सकते हैं अब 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 दी पलेन कौन सा है CL नीचे ज्या होगा और इसमें CL नीचे है तो हाइडुजन उपर होगा ठीक है और यहां पर 2H होंगे और इसकी उगहर हम बात करें तो उपर CL है नीचे भी हाड़ यहां पर सभी के hydrogen होंगे तो देखो अगर इसमेज़ में plane of symmetry देखते हैं अब यहाँ से अगर हम plane pass करा है तो यह molecules को दो equal भागो में काट रहा है तो इसमेज़ में plane of symmetry है तो यह क्या होगा optically inactive और यहाँ पर सभी तो यह भी क्या करा है molecule को दो equal parts में cut करा है तो optically active, इसमें यहां से देखो तो नहीं है, यहां से देखो तो नहीं है, तो यहां से भी नहीं है, तो इसमें plane of symmetry नहीं है, no plane symmetry, no plane of, hence optically active, optically active, ठीक है, तो इसमें भी अगर देखें तो यहां से bisect करेंगे इसका अगर molecule को, तो यह भी, इसमें भी प्लेन है तो आप्टिकल इनक्टिव इनक्टिव ऐसे दो तीन मॉलकुल और हमारे पास हैं तो इसमें गर हम ड्रो करें तो इस टाइप से कुछ तो यह सील उपर है यहाँ पर ब्यार नीचे है तो होड है तो जुन होंगे इसको ड्रो कहें तो तुन होपर सियल है नीचे भी आ थीक तो नीचे स्यल है इसके यहां नीचे हाइड ऑफिंत बात इसे दो और इस दो किसे कुछिए है उता नो नशी करेंगे था उसरा प्रीन है गत्रूंई इसमे आपके में 옆े नकने हैं में भी कहीं से है कि तो अब तक कर लिए ऑंद आ कि आ से एक आ इसे किसी भी मोलेकुल का हम पता कर सकते हैं कि कहों सा अऀसे ही कुछ इंब करते हैं तो पहला जो कुछिन नहीं साइकली यह इसा अजय है तो इसका आगा हम चोड़ करें तो इस टाप से लगेंग आप ह台 है है कि तो दो थोड़ा सा कर गिसके मेर्टिर दिखाने तो ओना पड़ेगा वैसे भी इसको अंदर प्लेन है ठीक है जो की अब जो ऑप्टिकली ओप्टिकली एक इन अक्टिव स्वड़ी ए अगर इसको रोग करें तो हम लोग कि इस टायब से दिखरोग कर सकते है इसके CL अब अब है ठीक है तो दूसरे भी जो कुलोरी ना वो नीचे है तो नीचे रख दिया और सभी के सभी जो भी हैट जो रहंगे यह ऐसे है तो इसके अंदर कैसे प्लेन पहले इसको ड्रौ कर लेगे फार किं दो लेहे चाइच क्उश्च को शंच करे हैं कि में जोके भी डे हैं हमें वेंकों चेख करते हैं इसमेह कंच क्यूंक तो अब उसकी सिर्थ करें तो इसमें कहीं से plane of symmetry देखते हैं कहीं से कष्थ यहां से क्ट कर ए तो plane नहीं है यहां से भी यह से नहीं है तो में हम इस molecule को कहीं से ग ही दो equal parts मिंद सब वहाइं कर, गृष प्रिंस इक्ति के नहीं आंग है कि इसकी बात करें तो इसमें भी कही से यहाँ से भी नहीं है मोलीक्यूल भी ब्लियन में प्लेन आप सिमेट्री नहीं लग रही है यह भी आप्टिकली एक्टिव अब इसको अगर देखते हैं इस कंपाउंड को इसमेटरी चेक करते हैं यहां से भी नहीं है तो इसमेटरी अपसेंट है तो अप्टिकली अक्टिव अब कुछ ऐसी कुछ नहीं को कर लेते हैं आ जाता है कि इसको भी हम ऐसी ड्रो कर सकते हैं कुछ साइकनों ईतना आए चक्टिविल अपर साइड है इसके कि से चेशेशव दया है अब आप दे प्लैन ठीक कि इसमें आमने सो लगाना है प्लैन ऑब यहां पर हैटोजन यहां पर हैटोजन है तो इसके अंदर अगर जक करें तो यह थो हो दू यहां से भी नहीं है न यहां से है नहीं से नहीं तो प्ले आसे हैं तो इसको ट्रोब कुछी स्ट्रैप्शन कर सकते हैं साइक लोग पैंटेन है ऐसे ऐसे कर सकते सबके सब अब अब है ठीक है यहां से कट करेंगे तो इसको दू भागों में डिवाइड हो जाएगा है तो अप्टिकली अक्टिव कि अब अब ट्रोग अब अब्टिकली अनक्टिव अब है इसको अब बचकरें इसको एकशे ट्रोगजिए उपर है और तो इसक में क्या है कोई प्लेव यहां से करेंगे तो दो भाग एक्वल नी बनेंगे यहां से भी नहीं तो यह इसमें प्लेव स्मेट्री है नहीं तो क्या होगा अप्टिकल यह त्कलि एक्टिव लेक्टिव तो ऐसे हम मॉलिक्वल में मॉलिक्वल प्लेव स्मेट्री में चेक करके किसी भी ऑप्ता कर सकते है कौन सा मॉलिक्वल